नमस्कार, स्वागत है आपका स्टोरी हाउ पर। मैं हूं आपके साथ मीनाक्षी त्रिवेदी। आज हम बात करेंगे देश में बढ़ते कोरोना के आंकड़ों की। हम आपको बताएंगे कल से अब तक कोरोना के मामलों में कितनी वृद्धि हुई है, कल से अब तक मरने वालों की संख्या कितनी है और साथ ही 24 घंटे के अंदर कोरोना से ठीक हुए संक्रमितों की भी संख्या क्या है। वहीं आपको बताएंगे टेस्टिंग के मामले में भारत की क्या स्थिति है और कोरोना के कुल आंकड़े क्या हैं, यानी कि भारत की स्थिति Corona Update के लिहाज से हम आप तक पहुंचाएंगे। देश में कोरोना का संकट थमने का नाम नहीं ले रहा है। देश में कोरोना संक्रमितों की कुल संख्या अब 90 लाख के पार पहुंच गई है। पिछले 24 घंटे में पैंतालीस हजार आठ सौ बयासी नए संक्रमित मरीज आए हैं, तो वहीं पांच सौ चौरासी लोग कोरोना से जिंदगी की जंग हार गए हैं। अच्छी बात यह है कि बीते दिन 44,807 मरीज कोरोना से ठीक भी हुए हैं। तो ये रहे आंकड़े कोरोना के कल से अब तक के। वहीं अगर कोरोना के बढ़ने के मामलों की बात की जाए तो अमेरिका के बाद भारत दूसरे स्थान पर है। वहीं मरने वालों की संख्या के लिहाज से अगर आंकड़ों को देखा जाए तो भारत पांचवें नंबर पर आता है। और अब तक कुल केसेस की संख्या भारत में, जो आंकड़े स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से जारी किए गए हैं, उन ताजा आंकड़ों के अनुसार भारत में कोरोना के कुल मामले बढ़कर नब्बे लाख चार हजार हो गए हैं। इनमें से अब तक एक लाख बत्तीस हजार दो सौ दो लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी है। कुल एक्टिव केस चार लाख तैंतालीस हजार पर आ गया है। पिछले 24 घंटे में एक्टिव केस की संख्या चार सौ इक्यानवे बढ़ गई है। अब तक कुल चौरासी लाख अट्ठाईस हजार लोग कोरोना को मात देकर ठीक हो चुके हैं। पिछले 24 घंटे में चौवालीस हजार आठ सौ सात मरीज ठीक हो चुके हैं। वहीं भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद यानी कि आईसीएमआर के आंकड़ों पर नजर डालें तो 19 नवंबर तक देश में कोरोना के 12 करोड़ पिचानवे लाख सैंपल टेस्ट किए गए हैं, जिसमें से दस लाख तिरासी हजार सैंपल कल टेस्ट किए गए। अब नजर डालते हैं राज्यों के मृत्यु दर और Recovery Rate पर। वहीं महाराष्ट्र, कर्नाटक, केरल, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में कोरोना के एक्टिव केस, कोरोना से ठीक होने वाले लोगों की दर और मृत्यु दर सबसे ज्यादा है। राहत की बात यह है कि मृत्यु दर और एक्टिव केस रेट में लगातार गिरावट दर्ज की जा रही है। इसके साथ ही भारत में Recovery Rate भी लगातार बढ़ रहा है। वहीं देश में कोरोना से मृत्यु दर एक दशमलव चार सात फीसदी है। बात अगर Recovery Rate की करें तो वो तिरानवे दशमलव पांच आठ फीसदी है और एक्टिव केस की अगर दर की बात करें तो वो महज पांच फीसदी रह गई है। सबसे ज्यादा एक्टिव केस महाराष्ट्र में है। एक्टिव केस के मामले में दुनिया में भारत का छठा स्थान है। तो वहीं कोरोना संक्रमितों की संख्या के लिहाज से बात की जाए तो भले ही भारत अमेरिका के बाद दूसरे स्थान पर है जो सबसे ज्यादा Corona Cases से प्रभावित है, लेकिन वहीं रिकवरी दर की बात की जाए तो भारत में सबसे ज्यादा तेजी से मरीज कोरोना के रिकवर हो रहे हैं। वहीं मौत के आंकड़ों की बात करें तो अमेरिका और ब्राजील के बाद भारत का स्थान तीसरे नंबर पर आता है। अब बात करते हैं दिल्ली की। दिल्ली में कोरोना का कहर बढ़ता ही जा रहा है। पिछले 24 घंटे में राजधानी दिल्ली में अट्ठानवे और लोगों की कोरोना से मौत हो गई और इसके बाद राजधानी में मौत का आंकड़ा 8000 को पार कर गया है, जबकि इस दौरान 7,546 नए केस सामने आए हैं, जिससे दिल्ली में संक्रमितों की कुल संख्या पांच लाख दस हजार छह सौ तीस हो गई है। वहीं दुनिया में कोरोना का प्रकोप अपने चरम पर है।
कोरोना ने 218 देशों को अपनी जद में ले लिया है। रोजाना आंकड़ों की वृद्धि की बात की जाए तो हर रोज 6 लाख से ज्यादा कोरोना के केस दुनिया भर में बढ़ रहे हैं। पिछले 24 घंटे में corona virus के छह लाख चालीस हजार से ज्यादा नए मामले सामने आए हैं, तो वहीं 10,680 लोगों की मौत हुई है। बीते दिन दुनिया के सबसे ताकतवर देश अमेरिका में कोरोना से सबसे ज्यादा लोगों की मौत हुई है। इसके बाद ब्राजील, मैक्सिको, पोलैंड, भारत, रूस जैसे कई देशों का नाम आता है। तो ये देखा आपने देश और दुनिया में कोरोना का हाल। बस आज के लिए फिलहाल इतना ही। दीजिए इजाजत, नमस्कार।